हेलो एवरीवन, दोस्तों मैं बना रही हूँ लौकी का जूस। लौकी का जूस बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करता है। मेरे पास सर का फ़ोन आया, उन्होंने बोला कि खाना बनाने की ही रेसिपी डालती हो, कोई ऐसी रेसिपी डालो जिससे वज़न भी कम किया जा सके। तो मैंने उनसे मजाक में ही बोल दिया था कि खाना मत खाइए या कुछ भी मत खाइए, वज़न अपने आप ही कम हो जाएगा। तो ये तो मजाक की बात थी, लेकिन लौकी का जूस अगर हम डेली सुबह खाली पेट पिए तो वज़न हमारा तेज़ी से कम होता है और पेट भी अंदर हो जाता है। ये जूस बनाने के लिए हमें चाहिए ताज़ी लौकी, और लौकी को हमें छील लेना है। छील कर इसको काट कर इसके बीज अलग कर लेना है, और बीज अलग कर लें तो हमें इसे साफ़ पानी से धुलकर कद्दूकस करना है। लौकी को हम बारीक कद्दूकस कर लेंगे। लौकी कद्दूकस हो गई है। अब इसमें हम डालेंगे काला नमक। काला नमक हम थोड़ा सा ही डालेंगे और इसको मिलाकर पाँच मिनट के लिए रख देंगे। देखिए इसमें जूस अलग हो चुका है। इसको हम निकाल लेते हैं और हाथ से दबाते हुए हम सारा जूस अलग करेंगे। आप चाहें तो इसे सूती कपड़े में डालकर और उससे दबाते हुए जूस निकाल सकते हैं, लेकिन वो प्रोसेस थोड़ा ज़्यादा ही लंबा हो जाता है। तो इसे मैं हाथ से दबाकर निकाल रही हूँ, इससे आसानी से निकल आएगा और जल्दी से। बस हाथ हमारा साफ़ सुथरा होना चाहिए, बिल्कुल भी गंदगी नहीं लगी होनी चाहिए। और सारा जूस निकल गया है। अब इसको हम छन्नी से छान लेंगे और जो लौकी बची है इसको हम छन्नी से दबाकर इसका जूस निकाल लेंगे। जूस निकालने के बाद ये लौकी हमें बिल्कुल भी फेंकना नहीं है। इसकी मैंने कई सारी रेसिपी बनाई है जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप चाहे तो देख सकते हैं। ये जूस हमारा इतनी जल्दी बन करके तैयार हो जाता है। अगर हम इसमें नमक नहीं डालेंगे तो थोड़ा टाइम लगेगा ये जूस और निकालने में। और ये जूस कई बीमारियों में फ़ायदा करता है, चाहे वो हाई ब्लड प्रेशर हो, यूरिक एसिड हो, या आप वज़न कम करना चाह रहे हैं, या आपको गैस बनती हो, या पेट में कोई भी प्रॉब्लम हो, सिर दर्द होता हो, या थायराइड की प्रॉब्लम हो, या आपको गर्मी बहुत ज़्यादा लगती हो तो आप इसे गर्मी में पिएँ, आपको बहुत अच्छा महसूस होगा। ये बहुत अच्छा जूस लगता है। और इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा नींबू। नींबू डाल देंगे तो इसका टेस्ट और भी अच्छा हो जाता है। और इसको हमें पीना है सुबह सुबह खाली पेट। ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद जूस बन कर के तैयार है। आप अगर अपना वज़न कम करना चाहते हैं तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत अच्छा जूस होता है और बहुत सारी बीमारियों में फ़ायदा करता है। आप चाहें तो रामदेव बाबा की वीडियो देख करके इसके फ़ायदे जान सकते हैं। सबसे ज़रूरी बात कि जूस बनाने के पहले हमें लौकी को चेक कर लेना है कि वो कड़वी तो नहीं है। थोड़ा सा पीस काटेंगे और उसको हम टेस्ट करेंगे। अगर वो कड़वी है तो वो जूस बिल्कुल भी ना पिए, क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा नुकसान करती है। लौकी का जूस बनाने से पहले लौकी टेस्ट करके बनाना चाहिए और लौकी मीठी हो तभी बनाना चाहिए। और हमें इसे पंद्रह दिन लगातार पीना है। पंद्रह दिन के बाद आप इसे बंद कर सकते हैं। मैं ये जूस खुद भी पीती हूँ और ये बहुत ही अच्छा जूस है। इससे हमारा वज़न बहुत ही जल्दी कम हो जाता है। दोस्तों, आपको ये जूस बनाने की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और आप मेरे चैनल पर नए हैं और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you for watching my video.